है दोस्तों मैं यूगे स्यादव आप सभी लोग को मेरे इस यूटूब चैनल विक्टोरियल मन से जागत करता हूं आता करता हूं कि आप लोग विस्वास्ट होंगे जैसा कि स्क्रीन पर आप लोग देख रहे होंगे कि यह सेरीज की 20 शीरीज है यट्सनों सेरीज की 20 है और यह इस पर लिखा हूँ है एसस्टिव टेकनोलोजी टेकनोलोजी समतलब तो आप समझ रहे होंगे जो एसस्टिव क्या है इसका मतलब क्या होगा एसस्टिव का मतलब यह है कि जो ऐसी टेकनोलोजी जो आपको जो आपकी कारे है ना उसकी एफिसियंसी को बरहा दे वैसी ट अब लोग आगे देखते हैं ये निउस में क्यों है नीज में क्यों है हाला अभी जल्द में एक वर्ड हेल्थ और इस्टिव आज़िएसन डबली और व्हों उनिशेफ उनाटेज निशन चिड्रेंस फंड क्या प्या एक कर्लोबलि को बात कर रहा है और आपने इंडिया के परप्रेक्ट्ट से कि इंडिया में क्या प्रॉबल्म है इसको अडाप्ट करना के लिए कि अगर कुछ भी लाया जाता है कोई भी स्कीन लाई जाती है तो उसका परफस क्या जी या ग्रेट का यूज यह 71 वर्ड हेल्थ एसम्दी जो हुई थी 2018 में 2018 में वह क्या है कि उसको कल्मिनेट करने के लिए उसमें यह हुआ प्रबाव कारी करने के प्रिपेर कि آइं एक सब्सक्राइब करने कि उससे हण लोग को फ्रीपेर्में इस सथा सब्सकाराइं कि वह ढ़ताि असानी से क्या हो सके वो अपने का यूज कर सके और उद्ध हो सके उनके उनके पास इस रिपोर्ट में यह आया है कि 90% लोग क्या आए नहीं उन लोगो 90% कहते हैं जिनको यूज नहीं हो पाता है जिनको यूज करने के लिए बनलग साधन नहीं उपलज है वो उनको नीड है उस चीज की कि उनकी इशिएंसी बढ़ जाए वो कारिकर सकें लेकिन उनको 90% लोगों को वो मिल नहीं पाता है यू नाट एकसेंट गलोबली और बैस्विक सतर पर रहता है मतलब पूरी वर्ड है जो वैस्विक मानेंगे तो वेस्टिविक लेवर पर 90% पॉपलेशन जो disabled लों है उनके पास क्या है? Assistive Technology का यूज नहीं है और वो यूज नहीं कर पाते हैं क्यों? क्योंकि उनके पास success नहीं है उनके पास सुविधा नहीं, उनके पास पैसे नहीं है Assistive Technology Progress Towards the Target in the SDC Sustainable Development Goal के लिए Assistive Technology बहुत ही ज़्यादा Repointed Role ले कर सकती है Rating Universal Health Coverage ठीक है? इस रिपूर्ट के जोग की हाईलाइट्स नहीं को देखते हैं 2.5 billion people को क्या है? Need है, इसकी जरूवरत है पूरे लेवल पर और साथे इसमें कौन-कौन से जरूवरते क्या आते हैं Assistive Technology में क्या क्या आजाएंगे Wheelchair आजाएंगे Hearing Ads आजाएंगे Apps आजाएंगे Supportive Communication and Cognition Devices जैसे कि आप अगर किसी Blindler के को जानते होंगे तो वो Computer Road के चलाता है Mobile चला लेता है या इविन आप देखते होंगे Bank में बहुत सारे Bank में Manager तक लोग हो जासे हैं Blindler के क्यों? क्योंकि उनके पास मौजूद है Electronic Media Electronic Source मौजूद उनके पास Technology है उनके पास Screen Recorder के यूज करने का तरीखा प्रास्ता जैसे Cobra करके होता है Screen Recorder होता है यह सब क्या है JAWS यह सब क्या है Screen Recorder Software है जो उनको उनकी Efficiency बरहा देता उनके कारे करने के लिए और प्रूद साहिद कर जता है और 1.1 billion ऐसे है जो क्या है कि उनके पास People Denied ASTIT Product और उनके पास ही नहीं है और कितना है As Low As Low As 30% Sorry 3% of the Neat Access By ASTIT Product और क्या है और जितने भी लोग है न उसमें से 1 billion लोगो उसमें से 3% और ऐसे हैं कि जो उनके पास एकदम है नहीं Number of People in Need of Assisted Device in Future और बताया जा रहा है जो इस रिपोर्ट में पता चला है कि 3.5 billion लोगो को क्या होगी 2015 तक Assisted Technology का उप्योग या फिर ज़रुवत पड़ेगी Last year in Service Provision and Traded Workforce 70's Countries Find Last Year ये इसका मतलख यह है कि जैसे कि बैंक में काम कर सकते हैं और भी सेक्षस में जो ये blind लोगो कर सकते हैं या फिर हेरिंग वाले कर सकते हैं जैसे एजुकेशन में ही है तो अगर Braille Script ना हो Braille Type Rider ना हो तो क्या होगा कि ये जो टीचर होंगे blind टीचर होंगे वो और बच्चों को पढ़ा नहीं पाएंगे तो ऐसे जो गयप है न टेकनलोजी का और वर्क में ट्रेंड और वर्क फोर्स में जो डिफरेंस है जो गयप है न ये बताया जा रहा है सब तर ऐसी कंट्रिज है जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा गयप है इंडिया में अब देखते हैं कि इंडिया के प्रफेस्ट में क्या है इसमें इंडिया से पहले देख लेते हैं इंडिया में क्या जिस्थी है उसकी उससे पहले देख लेते हैं कि अजस्टिव टेखनोजी है क्या यह कैसी आइटम है पीस और एक्विप्मेंट है यह प्रोड़क्ट है जो क्या करें इंक्रीज मेंटेन एंडिया इंडिया में कितना प्राब्लम है इस असस्टिव टोक्नोलजी को यूज करनेगा 2011 के जो सेंसर्स हुआ था डिमोग्रॉफिक उसमें निकल कर रहा है कि दो दस्मलों दो वन परसेंट क्या है पीड़व्यूडी है उसमें विजूली इंपेर्मेंट है यहरिंग इंपेर्मेंट है स्पीच इंपेर्मेंट लोको सब्सक्राइब कर दो दस्मलों दो परसेंट क्या है दो दस्मलों दो वन परसेंट पीड़व्यूडी है तो सोचो कि इतनी जाए गर्मेंट को टेकनोलोजी प्रोवाइड करना तो यह तोड़ा धिक्कत आ रही है यह एंससे नेशनल सेंपल सर्वेय के एकौर्डिंग क्या और भी जो और वियाजेसंस होते हैं उनके थुरू मिला है यह 21.8% ऐसे हैं जैसे कि इसमें से 2.2% के ही 21.8% है जो गवर्मेंट से पाए हैं और 1.8% और यह तो इतना बर्च गया हैं कितना 21.8 प्लस 1.8 28.8.2.3 मतलब कि 22.8% पर के ओल आएड यह सब इतना बगाया हैं मतलब बाखी हैं इतना जाता सोचो अ एक तुल डेवलप्ट बाइड भाइड डेवलेप्ट व्हच्टेव जो एक यह बिद असेस्टिव टेक्नलोजी अशिस्टेंट है यह किसके दोरा डेवल्ट हैजिसंग के दौरा डेवलेप्ट किया गया है इसमें यह है कि जैसे कि अचानक सदेनली जब कोई बीमारी या फिर किसी को अचानक बाई एक्सिडेंट या फिर कोई कोई दिक्कत हो जा रही है उसमें डिसिबिल्टी जा रही है तो उनको रेपीड जल से जल जो इसे विदा प्रादान किया जा रहा है अब यह तो देख लिए कि हामत्सब इंडिया मिचना ज़्यादा प्रप्लेशन है जो 88 के करिफ 72% के क्या गा parity है लोगों से ट्री ट्रोश टोश दो पाती है नहीं लोगों लेbak मिल पाती है नहीं उपलों देख देशा हो दॉंके लिए करना कैंशा है इसल ऐसी ट्रोश ला ना सप्रादा जाहित है जो क्या कर सके सभी के लिए इवरी सिटिजन एक्सेस टू एसेस्ट टोक्नोलजी डेनीड गिदाओट फाइनेंसे राहट सिख ऐसी टेक्नोलजी एसी कवरेज लाने चाहिए जो ऐसे पीड़ोड़ोई को बिला उट उनके मतलब बिला फाइनेंस उनको दिक्कत हुए ज्यादा महेंगा न लाया जाए यह सब चीजे को ध्यान में रखते हुए ऐसी चीजे बनानी चाहिए जो उनको इसली राप्त हो सके दर उसमें से जो कौन से टास्क जो करने चाहिए ताकि य लिए प्रोविजन आप एंटार स्पेक्ट्रम आपकी इंडिग्रेशन रहीटिव सर्विस इन लॉंग टर्म केर यह रहीटिव सेंटर सर्विस सेंटर क्या होता है जो पुनरवास के लिए होता है जैसे कि आप किसी कारण पिछड़ जाते है जैसे कि एक कोई ब्लाइंड ह या फिल कोई घरिंग इंपेर्मेंट है तो वो कहीं कहीं जो नॉर्मल जो चल रहा है उससे कहीं थोड़ा पीछे होगा तो उसको में इस्ट्रेम तक लाने के लिए एक कुनरवास बनाया जाता है तो नर्वास संग्ठन होता है तो यह होता है इसके लिए प्रमोटिंग आप दे यूज़ेज और जो डाइवसिटी आप यूज़ेज मतलब एक ऐसी कोई टेक्नोलोजी लाने चाहिए कि जो बसकेवल एक ही काम न करें जैसे केन है जो ब्लाइन लोग के पास केन होती है तो केन क्या होती है कि उनको मोबिल्टी के लिए यूज़ होती है तो ऐसी सब्सक्राइब के लिए हो जाका घ्यवाइब करें उनको इनको इनको करें प्लसक्राइबski सब्सक्राइब करें मैं यन दोने की है इंडिया मसलिब dramatisme यह धर तो ऑपने बना बनाए ऐसी को टेकनॉलजी क्यों इसे को यूज फुल में इंडिया हुगा है इसमान भारत प्रधान मात्र जनार हो जना हो गयी असेटिव ऐसिस्टेंस डिसीबेल परसं इस्कीम होती है दीन डेहल डिसीबेल स्कीम ये होती है यूनिक डिशिबिल्टी आइडेंटिकेशन रिपोर्ट ये चल्चा में है इसके पर दी एक दिन वीडियो आगी ये मतलब उनके लिए एक अलग आइडेंटिवी बनाए जाए जैसे क्यादार कार होता है वैसे ही उनके लिए एक अलग आइडेंटिटी हो इंडरनेशनल डे इसको मतलब जो टेकनोलोजी होती इसको एडेंटिशन से जोडा जाए है है पब्लीक अवेरनेस बढ़ाया जाए और जो दिक्कते हैं उनको उससे जड़ा जाए और इन्वेस्ट इन डाटा है न इविडेंस बासियो और ऐसी आप पोलिसी लाई जाए जाए और उसमें ऐस यूदाशी से यूज करते हैं उनको सोसाइटी में उनको विर्प में एक्टीव Пाथ इसे हो उनका टेवलॉट ज़ेश बनाये जाए। ऐए उनके यूजी हो उनके कारेकर नेABynn से वो कार्य कर सकें उसमें कि अंगी से सशेटेंगर न इन्यृतरी यशेद सब्सक्कंच और जो ऐसी ला देजा जो लोग के मोरल वैल्यू या फिर नेटेरियल को खत्रा हो ऐसी नहीं इनलाज टैवसिटी एन इंप्रूब वर्कफोर्स पेपेसिटी और जो इनलाज डैवसिटी डैवसिटी को और बड़ा बनाया जाया और इंप्रूब किया जाए किसके तो अगर कोई ऐसे टोकनोलोजी यूज किया जाए जिससे उखी केपासिटी बढ़ जाया या एक्टिव हो जाया तो यह बोला जा रहा है शांपक दोस्तों यह मेरा इंस्टाग्राम और फेस्बुक हैंडल है यहां पर योगेस्यादशिराख से आप मुझे इंस्टा पर जूड़ सकते हैं और योगेस्या